2024 का चुनाव EVM से नहीं होगा। अगर EVM से हुआ तो सबसे बड़ा घोटाला होगा। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये उस पार्टी का सांसद, पूर्व कैबिनेट मंत्री और ब्राह्मण समाज का नेता कह रहा है कि अगर 2024 में EVM से चुनाव हुआ तो देश का बर्बाद होना तय है और EVM से फेयर चुनाव नहीं हो सकता। एकदम एग्जैक्ट कह रहा हूं, 2024 का चुनाव EVM से नहीं, बैलेट पेपर से हो, क्योंकि EVM हैक हो सकती है। पता ये किसने कहा है? ब्राह्मण समाज का नेता जो अभी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, उस पार्टी के नेता है जो कांग्रेस लेकर आई है। और यही नहीं, जो EVM लेकर आई थी कांग्रेस, उस पार्टी के नेता है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, ब्राह्मण समाज से हैं और अभी सांसद हैं। सोचिए। और एक और बहुजन समाज की बेटी को रोहित वेमुला होने के लिए मजबूर किया जा रहा है। ये वीडियो देखिए, ये डॉक्टर रितु का वीडियो है। पिछले एक महीने से लगभग वो दिल्ली यूनिवर्सिटी में धूप बारिश गर्मी में धरना दे रही हैं। शानदार अंग्रेजी बोलती हैं, शानदार पर्सनालिटी, बच्चे उनसे खुश रहते थे, स्टूडेंट्स, प्रोफेसर थी, असिस्टेंट प्रोफेसर, उनको मनुवादी प्रिंसिपल ने नौकरी से निकाल दिया। आप सोचिए। नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak. वो तमाम बड़ी खबरें जो सोशल मीडिया पर वायरल है, ये खबरें आपको कोई टीवी अखबार नहीं दिखाएगा, कोई सवर्ण पत्रकार नहीं दिखाएगा। इसलिए National Dastak इसलिए जरूरी है कि ये आपके हक अधिकार की बात करता है, भय भूख भ्रष्टाचार की बात करता है, सत्ता से सवाल पूछता है, जातिवाद मनुवाद ब्राह्मणवाद के खिलाफ बात करता है, संवैधानिक अधिकारों के प्रति आपको सजग करता है। सबसे पहले आज तस्वीर ये देखिए। आज पता है क्या है? संकल्प दिवस है। आप कभी जाइएगा गुजरात के बड़ोदरा में, सोचिए, गुजरात के बड़ोदरा में घना जंगल है, आज भी वो घना जंगल है। 23 सितंबर आज ही का वो दिन था। बाबा साहेब बड़ौदा नरेश के यहाँ नौकरी कर रहे थे, जातिवाद के शिकार हुए। एक जिस घर में रह रहे थे उस घर में अनटचेबल को रहना नहीं था, उनके जान के पीछे लोग पड़ गए। वो उन्होंने पूरी रात उस जंगल में बिताई जिसके नदी में मगरमच्छ आज भी हैं। वो घनघोर जंगल आज भी है। National Dastak के ट्विटर पर वो रिपोर्ट भी देख सकते हैं। मायावती जी उसी जगह ये माल्यार्पण कर रही है, अब नया पेड़ लगा दिया गया है। अगर बाबा साहब ने उस दिन संकल्प नहीं लिया होता तो क्या होता। अभी बहस चल रही है बाबा साहब की भूमिका पर। मैं फिर कह रहा हूं, अगर बाबा साहब नहीं होते तो इस देश के करोड़ों एससी एसटी ओबीसी अल्पसंख्यक और महिलाएं, मजदूर, गरीब लाचार और बेबस होता। संविधान तब भी होता, आज़ादी तब भी मिलती, लेकिन बाबा साहब नहीं होते तो मनुवाद, जातिवाद, ब्राह्मणवाद जो आज फन काढ़े हुए है वो सबको रोज डस रहा होता। अभी कम से कम डसने में डरता तो है कि बाबा साहब का संविधान नाम का वैक्सीन है जो हमको मिल सकता है। तो चलिए एक एक करके खबर बताता हूं। सोचिए, दानिश अली ने एक और ट्वीट किया है। आपको पता है दानिश अली और बिधूरी के बीच लड़ाई क्यों शुरू हुई, कौन है इसका असली गुनहगार? दरअसल रमेश बिधूरी ऐसे ऐसे शब्द का इस्तेमाल कर रहे थे, तो दानिश अली ने कहा कि संसद में इस तरह की भाषा बोलते हैं, वो खुद प्रधानमंत्री के लिए बोल रहे थे कि प्रधानमंत्री को पहले इस तरह की भाषा में कहा जाता था। उन्होंने कहा कि ये तो असंवैधानिक भाषा, इसी के बाद उनको गाली देने दिया जाने लगा। तो सोचिए कितनी बड़ी विडंबना है। और अब मैं बता दूं EVM वाली खबर, मनीष तिवारी नाम है उनका, यूपीए टू में मंत्री भी थे। अब उन्होंने कहा है कि EVM हैक हो सकता है और 2024 का चुनाव EVM से नहीं होना चाहिए। सोचिए, कांग्रेस EVM लेकर आई, पता है EVM कब आई? मैं आज़ादी के पहले मैं भूलना चाहता हूं सब कुछ, मैं चाहता हूं मेरे मेमोरी से सब भूल जाऊं। आज़ादी के बाद मजबूत भारत बना, सम्राट अशोक का फिर से भारत बना, साहू जी महाराज का भारत बना, शिवाजी महाराज का भारत बना। तो सोचिए, जब देश आज़ाद हुआ, जब एस सी एस टी को रिजर्वेशन मिला, पिछड़े बैकवर्ड तो कहीं लिस्ट में ही नहीं थे, एस सी एस टी के रिजर्व सीट पर लोग अपने नौकर जिताते थे। उसके बाद धीरे धीरे देर सवेर बहुजन नेताओं की बारी आई, कर्पूरी ठाकुर, लालू यादव, कांसीराम साहब, करुणानिधि। उन्होंने कहा जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी भागीदारी। तब यही कांग्रेस EVM लेकर आ गई। पहले लोग बूथ लूटते लेते थे, मनुवादी वोट नहीं डालने देते थे। जब लोग वोट डालने लगे, जब सजग हो गए तो EVM लेकर आ गए और अब यही EVM इनके पीछे पड़ गया है। <laughs> सोचिए, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ गड्ढा खोदोगे तो खुद भी गिरोगे। सोचिए, बहुजन समाज सत्तर पचहत्तर नहीं दो सौ सालों से मीडिया का बहिष्कार झेल रहा है, कांग्रेस दस साल नहीं झेल पाई। अब इन लोगों को पता चल रहा है कि मीडिया का बहिष्कार क्या होता है, जातिवाद क्या होता है, मनुवाद क्या होता है, ब्राह्मणवाद क्या होता है। खैर, तो अब EVM का विरोध शुरू हो गया है। सबसे ज़्यादा बामसेफ इसका आंदोलन चला रहा है। सचमुच EVM का चुनाव नहीं होना चाहिए, EVM संदिग्ध है। सोचिए, चांद पर गया चंद्रयान भी यहां से कंट्रोल हो सकता है सैटेलाइट से। मशीन है भाई, EVM कंट्रोल नहीं हो सकता है। ये रेड लाइट जैसा है, उसको लाल फिक्स कर दिए तो लाल जलेगा, येलो फिक्स कर दीजिए येलो जलेगा, ग्रीन फिक्स कर दीजिए ग्रीन जलेगा। मुझे तो हजारों की संख्या में फ़ोन करके लोगों ने कहा कि EVM में जो बैटरी लगती है, सोचिए पूरी दिन वोटिंग हुई, सील हो गया, जब EVM खुलता है तो पता चलता है कि फिफ्टी हंड्रेड परसेंट बैटरी बचा हुआ है। अरे भाई साहब, बैटरी खत्म नहीं हुआ था?
इसका मतलब है कि EVM बदल दिया जाता है। तो EVM की विश्वसनीयता पूरी संदिग्ध है। और सोचिए, दुनिया में जिसने EVM बनाया, जो EVM की चिप बनाता है जापान, वो भी बैलेट से चुनाव कराता है। और सोचिए एक महीना तक चुनाव करा लिया जाता, तर्क क्या दिया जाता है, तुरंत चुनाव की गिनती। अरे एक महीना तक चुनाव चलता है, पेटी को रख के आप सुरक्षा करवाते हो, और पाँच मतलब एक महीना तक चुनाव चले लेकिन गिनती में तुरंत होना चाहिए। अरे अगर एक महीना चुनाव चल ही रहा है तो बैलेट पेपर से चुनाव कराओ और पाँच दिन गिनती में, पाँच दिन और, मतलब तीस दिन रुक सकते हैं तो पैंतीस दिन नहीं रुक सकते हैं। कितना बड़ा मनुवादी आइडिया है, सोचिए। तो ये बहुजनों की हकमारी है। जिस दिन इस देश से EVM हट जाएगा ना, उस दिन इसमें एसपीडीएम, मान्यवर का नारा था ना, आरक्षण से लेंगे एसपीडीएम, वोट से लेंगे सीएम पीएम, इस देश का एससी एसटी ओबीसी अल्पसंख्यक उसी दिन हुक्मरान हो जाएगा। इस देश का सबसे बड़ा आंदोलन EVM के खिलाफ होना चाहिए। एक बार मैं चुनाव आयोग में गया, मैंने EVM पर सवाल पूछ दिया, मुझे बैन कर दिया गया। तो सोचिए ये स्थिति है। तो देखते हैं कि EVM को लेकर क्या होता है। तो सोशल मीडिया पर अब ये तस्वीरें देखिए, ये तस्वीर है डॉक्टर रितु की, पीएचडी दिल्ली यूनिवर्सिटी की प्रोफेसर झाड़ू लगा रही हैं, बारिश में ये धरने पर बैठी हैं। इनको रोहित वेमुला बनने के लिए मजबूर कर दिया गया है। एक अपर कास्ट की प्रिंसिपल ने इनको नौकरी से निकाल दिया बिना लॉजिक के, उन पर एफआईआर हुआ, इनके पास सबूत है इनके साथ जातिवाद हुआ। लेकिन मैं फिर कह रहा हूँ ना कि इस देश में मनुवाद का शिकार अब पढ़ा लिखा S C S T O B C अल्पसंख्यक होगा। आप सब्जी बेचिए, ठेला चलाइए, रिक्शा चलाइए, मजदूरी कीजिए, बहुत अच्छा। डॉक्टर, इंजीनियर, प्रोफेसर, वैज्ञानिक, पत्रकार, क्रिकेटर, जर्नलिस्ट कैसे बन जाएंगे? डॉक्टर रितु वही झेल रही हैं। संडे का कल पूरा दिन मैं इनके इनके पर रिपोर्टिंग करूंगा और मैं चाहूँगा कि इनकी स्टोरी आप ज़रूर देखें। और मैं फिर कह रहा हूं कि बहुजन समाज को इनके साथ खड़ा होना चाहिए। जस्टिन ट्रूडो, आजकल खबर सुन रहे हैं, जस्टिन ट्रूडो है कनाडा के नागरिक है। कनाडा नागरिकों को वीजा पर रोक लगा देने से क्या फर्क पड़ेगा? भारत सरकार ने कनाडा के नागरिकों को वीजा न देने का फैसला किया है, मतलब कनाडा का नागरिक भारत नहीं आ सकता है। क्या यूपी बिहार में नौकरी की लाइन के में कनाडा के हजारों नागरिक खड़े हैं? कनाडा से नौकरी करने तो कोई भारत नहीं आता है, लेकिन भारत के बहुत सारे पंजाब, हरियाणा, देश भर के खासकर बहुजन समाज के लोग कनाडा जाते हैं। उनकी ज़िंदगी मुश्किल हो रही है और ये सब जानबूझ के हो रहा है। बहुजन समाज के लोग जो विदेश जा रहे थे, उनके बच्चे जा रहे थे, ये जानबूझ के कॉन्स्पिरेसी की जा रही है। और सोचिए, मैं बताऊंगा आगे, दीपक शर्मा ने एक ट्वीट किया है, जी ट्वेंटी का नतीजा, कनाडा के साथ इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका खड़ा हो गया है। कैसी है भारत की विदेश नीति? भारत अलग थलग पड़ गया। चीन, रूस, पाकिस्तान तो ऑलरेडी हमारा दुश्मन देश है, चीन दुश्मन देश है, रूस हमारा दोस्त था, वो भी चीन के पाले में चला गया है। ये है भारत सरकार की कूटनीति, मैं बोलना नहीं चाहता हूं, आगे बताऊंगा। अनुसूचित जनजाति एसटी के बजट उपलब्ध नहीं होने के कारण भुगतान नहीं हुआ। ये देखिए, ट्राइबल आर्मी ने ट्वीट किया, ये राजस्थान की खबर है, ये सोचो। और ये है दीपक शर्मा का वो ट्वीट।
ये कैसा चार हज़ार करोड़ का जी ट्वेंटी है? खालिस्तान के मुद्दे पर कनाडा के साथ अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, ब्रिटेन और हवा देने में सबसे आगे चीन और पाकिस्तान। कहाँ गई कौटिल्य की कूटनीति? इससे बेहतर तो नटवर सिंह जसवंत सिंह थे, एक चाय, एक प्याला चाय में ही खेल कर देते थे। भारत विदेश नीति पर पूरी तरह से पिछड़ गया है और भारत ने अपने पुराने दोस्त को भी गंवा दिया है। सोचिए भारत की विदेश नीति क्या थी, मैं मोटा मोटा समझा देता हूँ। नैन ऐलान मूवमेंट, भारत पूरे मिडिल ईस्ट के साथ था, फिलिस्तीन के साथ था, इसराइल के साथ नहीं था। फिलिस्तीन के साथ होने से क्या था कि पूरा मुस्लिम कंट्री भारत के साथ था, पूरा मिडिल ईस्ट, दर्जनों देश हैं, अफ्रीका भारत के साथ था, रूस भारत का सबसे प्रिय मित्र था। सोचिए, उसके बाद अमेरिका से भी चेक एंड बैलेंस चलता था। फिदेल कास्त्रो की वजह से पूरा लैटिन अमेरिका भारत का दोस्त था, मैक्सिको, क्यूबा, मतलब सौ सौ के करीब जो देश थे जो अमेरिका से नहीं जिनका पड़ता था वो भारत का दोस्त था। साउथ कोरिया से हमारे अच्छे संबंध थे। आज क्या हो गया, एक इजराइल के चक्कर में हमने सब गंवा दिया। इजराइल के चक्कर में पूरा मिडिल ईस्ट गंवा दिया, मुस्लिम कंट्रीज, रूस हमारा चला गया। अमेरिका के चक्कर में हमने पूरा नैम कंट्री गंवा दिया, पूरा लैटिन अमेरिका गंवा दिया, पूरा अफ्रीका गंवा दिया। ये विदेश, मैं ज़्यादा विदेश नीति का जानकार नहीं हूँ, लेकिन जितना समझता हूँ मैंने आपको उतना बताया। रूस हमारा सबसे विश्वसनीय दोस्त था, वो चीन के पाले में है। श्रीलंका, चाइना, ईरान, मैं तो कह रहा हूँ फिलिस्तीन से जब यासार अराफात से इतनी अच्छी कम्युनि ट्यूनिंग थी, इतनी अच्छी ट्यूनिंग थी कि पूरा ईरान समेत पूरा मिडिल ईस्ट हमारे साथ था। अमेरिका अपने आप को अपना नफा नुकसान देखता है। सोचिए, अमेरिका तो बेचारा यूक्रेन के साथ नहीं हुआ। अमेरिका कभी विश्वसनीय दोस्त नहीं रहा है, लेकिन हमने अमेरिका के चक्कर में पूरा मिडिल ईस्ट छोड़ दिया, रूस हमसे दूर हो गया, रूस की अमेरिका से बनती नहीं है, रूस चाइना के साथ शिफ्ट हो गया, पाकिस्तान, नेपाल, श्रीलंका सबसे हम कट गए, भूटान तक से कट गए, पूरा साउथ ईस्ट एशिया हमारे साथ था, थाईलैंड, बर्मा बुद्धिस्ट कंट्री था, सब हमारे साथ थे। एक अमेरिका से दोस्ती पींगे बढ़ाने के चक्कर में नुकसान। और सोचो अमेरिका आज कहाँ है? ट्रूडो वाले मामले में, कनाडा वाले मामले में अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड सब उसके साथ खड़ा है। मैं ज़्यादा बोलना नहीं चाहता हूं क्योंकि पत्रकारिता में कहा गया है कि बायलेटरल रिलेशनशिप के प्रति ज़्यादा नहीं बोलना चाहिए। खैर, मैं भारत सरकार के साथ हूं, लेकिन कनाडा के पूरे कंट्रोवर्सी में भारत के जो लोग वहां रह रहे हैं उनकी मुश्किलें बढ़ रही है। और ये है रोहित वेमुला के साथ भी यही हुआ था, लेकिन सरकार और सिस्टम सोता रहा। रोहित को इसी तरह से कॉलेज से निकाल दिया गया था, वो तो छात्र थे, बाद में उन्होंने बेलीवारा बनाया था और वहाँ उनको सुसाइड करने के लिए मजबूर हुआ। रितु के साथ पूरे देश के बहुजन समाज के लोगों को खड़ा होना चाहिए।
देश की सबसे अमीर पार्टी बीजेपी है। बीजेपी के पास छः सौ चौंसठ करोड़ रुपए है, छः हज़ार चौंसठ करोड़ रुपए है। कांग्रेस के पास 805 करोड़ है। सोचिए तो 60 साल की राजनीति में 805 करोड़, बहुजनों के पास तो पैसे ही नहीं है। यह है नितिन राउत, नागपुर पूरा डूब गया है, गडकरी साहब का शहर है। सोचिए नागपुर में पानी की क्या हालत है। और ये spot the Mahatma at Gandhi Smriti Delhi, Gandhi Smriti Delhi में तस्वीर लगी है। मोदी जी की तस्वीर छोटी है, गांधी जी की तस्वीर, मोदी जी की तस्वीर बड़ी है, गांधी जी की तस्वीर छोटी है। तो लोगों की पैनी नज़र। और सोचिए ये सोशल मीडिया पर तस्वीरें वायरल, भाजपा का नारा नहीं, चेतावनी देनी चाहिए थी कि भाजपाइयों से बेटी को बचाओ। नोएडा की एक सोसाइटी में भाजपा नेता नवीन मिश्रा ने महिला के साथ अभद्रता की, उसका हाथ पकड़ा और उल्टा महिला पर एफआईआर दर्ज की। इसे कहते हैं सत्ता का दुरुपयोग। नोएडा पुलिस निष्पक्ष जांच कर शीघ्र कार्रवाई करे। आजाद समाज पार्टी ने ट्वीट किया है, हम वीडियो नहीं दिखा सकते हैं। और गणपति की पूजा में देखिए ठुमके लग रहे हैं, बाहर वालों का डांस, हम स्क्रीनशॉट दिखा रहे हैं। और जब नई संसद की नींव रखी थी तब भी राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को नहीं बुलाया गया क्योंकि वो अछूत थे। और सोचिए ये है कांग्रेस के एक नेता हैं राजीव शुक्ला, उनकी, उन्हीं के आ, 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 साले हैं रविशंकर प्रसाद, वो बीजेपी में है। कितना प्यारा संबंध रहता है। इनकी पत्नी राजीव शुक्ला की एक चैनल चलाती है न्यूज़ 24। राजीव शुक्ला का मैं संसद में राज्यसभा के सदस्य हैं, भाषण सुन रहा था, वो कह रहे थे कि कुछ काम कांग्रेस के ज़माने में सब बीजेपी का होता था, जनसंघ का होता था, वाजपेयी का होता था। राजीव गांधी वाजपेयी को विदेश भेजते थे, वाजपेयी राजीव गांधी को चुनते थे। सोचिए इस देश में एक मौका आया जब कोई गैर ब्राह्मण प्रधानमंत्री हो सकता था। उस समय इंदिरा गांधी थी, इंदिरा गांधी चुनाव हारी थी, जनता दल गठबंधन की सरकार बनी थी। उस समय इंदिरा गांधी ने मीटिंग करके मोरारजी देसाई को प्रधानमंत्री बनवाया क्योंकि वो अप्रकाश ब्राह्मण थे। एक और मौका आया जब चाहते तो इस देश में कोई गैर सवर्ण प्रधानमंत्री हो सकता था, तब भी उस समय राजीव गांधी थे, उन्होंने मीटिंग सीटिंग करके बीपी सिंह को प्रधानमंत्री बनाया। खैर बीपी सिंह का बहुत योगदान है। देवी लाल को प्रधानमंत्री नहीं बनने दिया गया, चौधरी चरण सिंह प्रधानमंत्री बने, उनकी कुर्सी गिरा दी गई। देवगौड़ा के साथ क्या हुआ? तो खैर ये कहता है पांच पंडित बताएंगे 2024 का विनर कौन। कांग्रेस को इस चैनल का भी बहिष्कार करना चाहिए, कम से कम इंडिया गठबंधन को इस चैनल का भी बहिष्कार करना चाहिए, कितना कर्मकांड फैलाता है। इंजीनियर रामजी गौतम बीएसपी के इकलौते राज्यसभा सांसद है, उन्होंने दानिश अली के साथ सॉलिडारिटी दिखाई है, ट्वीट किया है कि हम उनके साथ हैं और हम कभी भी उनका साथ नहीं छोड़ेंगे। और सोचिए सबसे ज़्यादा रमेश बिधूड़ी मामले पर सबसे ज़्यादा आलोचना ओम बिरला की हो रही है। ओम बिरला संघ के कट्टर सदस्य हैं। और सोचिए पूरा नागपुर डूब गया, कोई टीवी वाला सब दिखा रहा है कि नहीं, हम तो स्क्रीनशॉट ही दिखा सकते हैं। कोई गैर बीजेपी शासित राज्य इस तरह से डूबता डूबता तो सोचिए क्या होता। और आज आकाश आनंद ने संकल्प दिवस पर ट्वीट किया है, ये देखिए। और नीमच में, मध्य प्रदेश में बहुजन समाज पार्टी के नेताओं ने बिधूड़ी के खिलाफ प्रदर्शन किया है, जो सोशल मीडिया पर वायरल है। जिग्नेश मेवानी ट्वीट कर रहे हैं। राहुल गांधी आज छाए हुए। अखिलेश यादव का देखिए ट्वीट है, ये वीडियो भी आपने सुना था। आज गरीबों को इलाज नहीं मिल पा रहा है, ये सरकार बताए कि 10 साल में क्या किया है। और ये ट्वीट मैं पढ़ना चाहता हूँ। सोशल मीडिया पर लोग लिख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, बोल रहे हैं, हमारे पास टीवी नहीं, अखबार नहीं। मूर्तियाँ दूध पिए तो क्या इसे चमत्कार कह सकते हैं? चमत्कार तो तब होता है जब मूर्तियाँ दूध दे और उसे गरीब और भूखे बच्चे पिए। कितना दम है इस ट्वीट में, सोचिए। और जितने वैज्ञानिक थे ना, उसमें 4 ओबीसी के वैज्ञानिक हैं जो सरकारी स्कूल में पढ़े थे। और जेल में रहने वाला कैदी मीडिया से कैसे बात कर रहा है? मनीष कश्यप ने लगभग 15 मिनट का वीडियो 12 मिनट का जारी किया है और वो सीधे सीधे चुनौती दे रहे हैं, वो राजनीति में आगे आना चाहिए। जितनी आबादी उतनी हिस्सेदारी हमारे ओबीसी भाई बहनों का हक है। कास्ट सेंसस के आंकड़े जारी करो। तो राहुल गांधी लगातार जातिवाद के खिलाफ भर बोल रहे हैं और उन्होंने दानिश अली से मिला है, मुलाकात की है। दानिश अली से मिलना कांग्रेस को मजबूत तो करेगा कम से कम यूपी में। आपकी क्या राय है? शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।